काफी बैतर सांदार लोकेशन के साथ वाली एक प्रॉपटी हमने रेंज की है जिसमें आपको देख सकते हैं ये फार्माउस जो है बिलकुल फुरी में मिलेगा जिस पर आपको जरुवत की प्रतियक विवस्था मिल जाती है जैसे पस्वों को रखने के लिए स्थान बो मिल जाता है रहने के लिए खर मिल जाता है अनाज रखने के लिए गोदाम मिल जाता है बाहन खड़े करने हैं उसके लिए आपको जगह मिल जाती है मतलब सारी सुपधाएं जो एक वक्ति के लिए आवश्यक होती हैं किसी भी लोकेशन पर घर बनाकर रहना या खेती करने के ल बाहन को खड़ा करने के लिए उपयोग मिलेते हैं लेकिन आप यहाँ अधर जैसे की सामान को रख सकते हैं जैसे की आपको अनाज रखना है या कुछ भी जरुवत का सामान वो रख सकते हैं प्लान्टेशन यहाँ पहले से हो रखा है काफी सारा तो आप देख सकते हैं कि location पहले से तायार जमीन है जो आपको यहां रही है तो इससे better जमीन은 और्मर्मली आधसानी से नहीं मिलती है और जो भी कुछ आप यहां देख रहा हैं दो भीगे का जो farmhouse है वो विलकुल आपको free में मिलेगा زمین जो है उसके साथ में समर शेवल का सीन देख सकते हैं कैन वैंया स्टार्ट की गई थी तो ये आपको मिल जाती है तो मतलब देखा जाए तो सब कुछ आपको मिल जाता है पानी देख सकते हैं परियाब तो मात्रा से जादा पानी है क्योंकि जो location है वो इतनी जादा better है क्योंकि water level ही यहां पर मात्र 20 feet का है 20 feet का water level है तो आप समझ सकते हैं कि पानी कितनी जादा मात्रा में आप पा सकते हैं जमीन से तो location बहुत बढ़िया है जमीन बहुत अच्छी है देखिए सारी सुबधाएं है और rate जहां तक देखा जाए तो वो बेहत कम है इतना जादा भी higher rate नहीं है जिसको और भी जादा manage किया जाएगा आने वाले समय में नर्मली ऐसे farmhouse जो पहले से तयार है वो देखा जाए तो जमीन के साथ नर्मली फ्री में नहीं दिये जाते हैं उनके अपने अलग चार्जिस रहते हैं और अगर दो बीगे का farmhouse की भी बात की जाए जो घर ये बना हुआ है और जरूत का सामान है तो इससे आप सिर्फ दो बीगे property को purchase करने के लिए आपको लग दाम घर और जमीन सब कुछ मिलेगा बिलकुल free में तो लगवक देखा जाए 50 लाग से उपर की property आपको बिलकुल free में मिलेगी क्योंकि आप भी जानते हैं कि घरों को बनाने में कितना जादा पैसा खर्च होता है जमीन ओपर कितना खर्च होता है तो आज की जो property उसके बा काफी अची location रहेगी इस property की सिख परवार की जमीन है सबसे महतूर बाद जो की general category से हैं तो आप भी समझ सकते हैं कि सरदार जी की property है जो यह बेचना चाहते हैं और अगर तैसिल की बात करें तो यह भी सजहानपुर ही है साजहानपुर जो की जमीन से कुल 35 km की दूरी पर ह जमीन की बात करें तो कुल 6 एकर का टुकड़ा है जो आपको यहां मिलेगा जिसके साथ आपको यह property मिलती है जैसे की farmhouse 2 बीग एका बिलकुल free में जमीन के बाद अगर हम आपको बताना चाहें तो कीमत है वो starting demand है वो 20 लाक रुपए प्रती एकर की है 20 लाक रुपए यहां आपको 500 बीटर की दूरी पर दाकर डामर रोड से connect हो जाता है जो की लगभग एक किलोमीटर की दूरी पर जाकर highway से connecting हो जाता है जो की आपका कट्रा फरुखावाद हाई वे रहेगा जमीन है एक बिकति के नाम पर प्रुपपटिए है जो की 6 एकर जमीन है और यह दो फ्रेंट मिल जाता है प्रॉपर्टी का जमीन की बात की जाए अगर देखिए धान की फसल प्रॉपर हो रखे और कितनी सांदार फसल है ये आप देख सकते हैं किस से बैटर फसले नॉर्मली आसानी से नहीं होती हैं जमीनों पर तो इतनी बड़ी है जमीन आपको इस रिपसा लाइट की प्रॉपर कनेक्टिविटी आपको देखा ही होगा कि वो मिल जाती है आपको लाइट के बाद अगर बताना चाहें आपको तो देखिए मार्केट मिल जाता है मदनापूर आपको बिलकुल नजदीक में और बेचने का जो रीजन है वो पैसों की बहुत आवश्कता है कोने तक आप देख सकते हैं यह प्रॉपर्टी यहां पर रहेगी चलिए आगे बाद बात करना चाहेंगे हम यहां पर देखिए लाइट के बाद अगर देखा जाये तो पिसेस्ताओं में घर मिल जाता है जिसमें आपको धेर सारी सुबधाय मिलती है जैसे कि अगर आव उपर बना हुआ है तीन कमरे मिल जाते हैं एक आपको नॉर्मली बरामदा मिल जाता और एक बड़ा हॉल जो कि आपको यहां मिल जाता है साइड में आप चोड़ा सा भी देख सकते हैं रूम वो भी बना हुआ है तो काफी सारी सुबधाय मिल जाती है किचिन मिल जाती है ल वो आपको मिल जाती है एक किलोमेटर की दूरी पर मदनापुर में रेलवेज की बात करें पस टेंट के बाद रेलवेज की बात करें तो ये रहेगा साजहाँपुर 35 किलोमेटर की दूरी पर तिलहार 15, कटरा 18 और जलालाबाद 17 किलोमेटर की दूरी पर बात करते हैं लोग यहां नवास करते हैं तो property बहुत जादा अच्छी है सभी जरूद की सुविधाइं आपको मिल जाती हैं चाहे वो पानी हो लाइट हो या कोई अन्य सुविधाइं सभी परकार की सुविधाइं आपको मिल जाती हैं जमीन मिल जाती हैं यह सारा कुछ आपको देखिए जो अन्य सुविधाइं हैं वो बिलकुल फ्री में मिल जाती हैं कोई ऐस्टा चार्जेस आपको पे करना ही नहीं होता है यह सबसे अच्छा प्लस पॉइंट है इसमें कि कोई ऐस्टा चार्जेस आपको इस दो भीगा में बने हुए फार्माउस के लिए पे नहीं करना है तो आज के लिए बस इतना ही रखते हैं वीडियो पसंद आया तो लाइक करिए चैनल पर नहीं है सब्सक्राइब कर यह मिलते हैं बहुत सब्सक्राइब आपसे नए वीडियो में आगे पताना चाहेंगे विजर चार्जेस जो है वह आपके 25 रुपे कर रहेंगे जो माइन होंगे 1% कमिशन से चो भी वेक्ति इंटरस्टेड हों वही कॉल करें और इस प्रॉपेटी को पर्चेस कर सकते हैं तो आज के लिए बस नहीं मिलते हैं एक और नए वीडियो में जी रादे क्रिश्ना